नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा राजस्थान के क्षेत्रों पर मौसम। आज 22 जनवरी है। आज से पश्चिमी विक्षोभ का असर भारत के उत्तरी पहाड़ियों से देखने को मिलेगा, लेकिन आज आधी रात के बाद में राजस्थान के क्षेत्रों पर भी पश्चिमी विक्षोभ का असर देखना शुरू हो जाएगा। कल तेईस जनवरी से सुबह से ही बीकानेर के कई भागों पर बादलों की आवाजाही देखी जा सकती है, लेकिन बारिश की गतिविधि है जो कि लगभग तेईस जनवरी से लगाकर तीस जनवरी के बीच में राजस्थान के कई इलाकों पर हल्की से लगाकर तेज बारिश होगी। लेकिन जोधपुर संभाग के जिलों पर छब्बीस जनवरी से लगाकर पच्चीस जनवरी के आसपास के क्षेत्रों पर भी कहीं कहीं हल्की बौछारें देखने को मिल सकती हैं। लेकिन सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी के आसपास में जोधपुर संभाग के कुछ भागों पर हल्की बारिश दर्ज होने की प्रबल संभावना बन रही है। अधिकतम तापमान लगभग 10 डिग्री से लगाकर 5 डिग्री के बीच रिकॉर्ड होगा और न्यूनतम तापमान तापमान है जो कि कुछ गिरावट भी देखने को मिल सकती है 25 जनवरी से लगाकर 30 जनवरी के बीच में। लेकिन दक्षिणी भाग है जो कोटा उदयपुर संभाग के जिलों की बात करें, यहाँ पर अधिकतम तापमान इसी सप्ताह पर देखा जाए पच्चीस डिग्री के आसपास पहुँच जाएगा। वहाँ ज़्यादातर क्षेत्रों में उतरी रहेगी। अगले एक सप्ताह के दौरान बीकानेर और जोधपुर संभाग के ज़्यादातर भागों में उत्तरी हवाएँ रहेगी। हवाओं की गति लगभग 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटे रहने की संभावना है। तो सबसे पहले दक्षिण पश्चिम जिलों की बात कर लेते हैं। यहाँ पर जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जालोर, सिरोही के क्षेत्रों की बात करें, आज 22 जनवरी का मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में शुष्क रहेगा। कल तेईस जनवरी है, तेईस और चौबीस जनवरी का मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में शुष्क रहेगा। लेकिन कल दोपहर के बाद में जोधपुर और जैसलमेर के कुछ भागों पर हल्के परत वाले बादलों की आवाजाही देखी जा सकती है। लेकिन चौबीस, पच्चीस और छब्बीस जनवरी के दायरे में कुछ जोधपुर के क्षेत्र, जैसलमेर के कुछ भाग, कुछ बाड़मेर के भाग और पाली के भागों पर कहीं कहीं क्षेत्रीय तौर पर कपासी बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। लेकिन 25 जनवरी से लगाकर 28 जनवरी के बीच में कुछ टाइम के लिए घने कपासी बादलों की आवाजाही जोधपुर संभाग के क्षेत्र पर बनी रहेगी। लेकिन कुछ जोधपुर के बाग हैं, कुछ जैसलमेर के बाग हैं, कुछ पाली के बाग हैं, यहाँ पर देखा जाए तो कहीं कहीं हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश भी होने की संभावना है 25 जनवरी से लगाकर 28 जनवरी के बीच में।
कोटा और उदयपुर संभाग के जिलों की बात करें तो यहाँ पर भी बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी तेज रहने की संभावना है। 25 जनवरी तक बारिश की गतिविधियाँ कमज़ोर रहेगी, लेकिन 25 जनवरी के से लगाकर 30 जनवरी के बीच में यहाँ पर बारिश की गतिविधियाँ बढ़ेगी। यहाँ पर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, कोटा, बारा, बूंदी के क्षेत्रों पर कई इलाकों पर मध्यम से लगाकर तेज बारिश भी होगी और साथ में कुछ जगहों पर ओलावृष्टि भी देखने को मिलेगी। सबसे ज़्यादा बारिश का दौर है जो कि झालावाड़ के क्षेत्र हैं, बारा के भाग हैं, कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, राजसमंद के पूर्वी भाग, उदयपुर के दक्षिण पूर्वी भाग और बांसवाड़ा के भागों पर देखा जाए तो बारिश की गतिविधियाँ है जो कि 25 जनवरी से लगाकर 30 जनवरी के बीच में देखने को मिलेगी। लेकिन छः जनवरी के आसपास में कुछ भागों पर कहीं कहीं कपासी बादल छाए रहने की संभावना है। जयपुर, अजमेर और भरतपुर संभाग के जिलों की बात करें, यहाँ पर आगामी 24 घंटों के दौरान कुछ जयपुर संभाग के जिलों पर भी कहीं कहीं हल्की बौछारें देखने को मिल सकती हैं। यहाँ पर नागौर, अजमेर, टोंक, सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर के क्षेत्र हैं और भरतपुर के क्षेत्र हैं, अलवर हैं, सीकर हैं, चूरू हैं, झुंझुनू हैं। यहाँ पर सभी क्षेत्रों पर कल से यानी तेईस जनवरी से बादलों की आवाजाही बनी रहेगी। तेईस जनवरी से लगाकर तीस जनवरी के बीच में लगातार बादल छाए रहेंगे। कभी मौसम साफ रहेगा तो कभी बादलों की आवाजाही बनी रहेगी। हवाएं ज़्यादातर क्षेत्रों में उतरी रहेगी। अधिकतम तापमान लगभग 10 डिग्री से लगाकर न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से लगाकर 5 डिग्री के बीच बना रहेगा और अधिकतम तापमान लगभग 22 डिग्री के आसपास रहने की संभावना है। यहाँ पर देखा जाए नागौर की बात करें तो नागौर के क्षेत्रों पर अगले 24 घंटों के दौरान कहीं कहीं हल्की बौछारें भी देखने को मिल सकती हैं। और नागौर के क्षेत्र लगभग 25 जनवरी से लगाकर 30 जनवरी के बीच में नागौर के कई इलाकों पर हल्की से लगाकर एक दो जगहों पर तेज बारिश भी होगी। और चूरू, झुंझुनू और सीकर के क्षेत्रों की बात करें, यहाँ पर अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान कहीं कहीं मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। और 25 जनवरी से लगाकर 30 जनवरी के बीच में यहाँ कुछ जगहों पर तेज बारिश भी होगी। और अजमेर के पूर्वी भाग हैं, टोंक के क्षेत्र हैं, सवाईमाधोपुर हैं, करौली हैं, धौलपुर के क्षेत्र हैं, जो ये बेल्ट है इन बेल्ट में देखा जाए तो कहीं कहीं तेज बारिश भी होने की संभावना है 25 जनवरी से लगाकर 30 जनवरी के बीच में। बीकानेर संभाग के जिलों की बात करें तो बीकानेर के क्षेत्रों पर भी अगले 24 घंटों के दौरान 24 से 36 घंटों के दौरान कुछ भागों पर हल्की बौछारें देखने को मिलेगी। कुछ चूरू के भाग हैं, झुंझुनू के पश्चिमी भाग हैं, गंगानगर हनुमानगढ़ के पूर्वी भागों पर कहीं कहीं हल्की से लगाकर मध्यम बूंदाबांदी हो सकती है अगले चौबीस से छत्तीस घंटों के दौरान। लेकिन तेईस जनवरी से बीकानेर संभाग के जिलों पर बादल की आवाजाही बढ़ने की संभावना है।
लेकिन इकतीस जनवरी के बाद में मौसम एक बार फिर से राजस्थान के क्षेत्रों पर साफ़ हो जाएगा। बीकानेर संभाग के जिलों की बात करें तो यहाँ पर 26 जनवरी से लगाकर 30 जनवरी के बीच में कुछ तापमान में न्यूनतम तापमान लगभग दो डिग्री तक गिरावट हो सकती है। न्यूनतम तापमान लगभग तीन से चार डिग्री के आसपास पहुँच जाएगा और अधिकतम तापमान लगभग सत्रह से अठारह डिग्री तक पहुँचने की संभावना है। तो ऐसा रहेगा लगभग अगले चौबीस घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र पर मौसम। जय हिंद, जय राजस्थान।